चुनाव आते ही उमिद्वारों के लिए चुनाव प्रचार की सुर्वात हो जाती है चुनाव प्रचार के लिए उमिद्वारों द्वारा कई तरीके अपनाए जाते हैं बात करें पश्चिम बंगाल की तो आज भी यहां एक ऐसी परंपरा कायम है जो अन्य राजों में या तो पहले से नहीं है अत्वा कहीं अगर पहले थी भी तो अबना के बराबर रह गई है हम बात कर रहे हैं दिवार लेखन की जो परंपरा आज भी बंगाल में कायम है इन दिवारों पर उमिदवारों का नाम वो पार्टी का चुनाव चिन लिखकर चुनाव परचार किया जाता है भले ही पहले के समान चुपते नारे और शब्दों के बांड अब दिवार लेखन में देखने को नहीं मिलते हैं लेकिन आज भी चुनाव आते ही कॉलकता समेथ राज जिवर की दिवारें उमिदवारों के नामों और राजनितिक पार्टियों के चुनाओं चिनों से पढ़ जाती है हाला कि आज के डिजिनल यूग में चुनाव प्रचार का यह तरीका लोगों को कुछ खास पसंद नहीं है लोगों का कहना है कि किसी की नीजी संपत्ति पर इस तरह दिवार लेखन करना केवल दिवारें गंदी करने का एक तरीका है और कुछ नहीं पहले से कर लिया जाता है दिवारों पर कबजा कर लिया जाता है इसके लिए राजनितिक पार्टियों के नाम दिवारों पर लिख देते हैं चुनाव करीब आते ही दिवार लेखन की शुरुबात हो जाता है दिवारों के लिए हो जाता है खुन खराबा पश्ची मंगाल में दिवारों के लिए खुन खराबा तक हो जाता है अब भी दिवारों पर कबजे को ले करके राजनितिक पार्टियों के बीच बाद विवाद और हंगामे की घटनाएं देखने को मिल जाते है